आज हम देखेंगे निम्नलिखित अवधार्णाओं के उधारण एक टोकरी में केले और अनार तीन अनुपात पांच के अनुपात यानि रेशियो में है पता कीजिए टोकरी में केले कितने प्रतिशत है और अनार कितने प्रतिशत है हमें दिया है कि केलो की संख्या का अनार की संख्या से अनुपात तीन अनुपात पांच है क्या आप बता सकते हैं इसका क्या अर्थ है? सोचिए सोचिए बिलकुल सही, यहां प्रतेक पाच अनार की तुल्ना में 3 केले हैं इस तरह से हम कह सकते हैं कि प्रतेक पाँच दन 3 बराबर 8 फलो की तुल्ना में 5 अनार है और 3 केले हैं इस तरह से प्रतेक 8 फलो में केलो की संख्या का प्रतिशत 3 बटे 8 गुणा 100 प्रतिशत बराबर 37.5 प्रतिशत और अनार की संख्या का प्रतिशत बराबर 5 बटे 8 गुणा 100 प्रतिशत बराबर 62.5 प्रतिशत है हम 100 प्रतिशत में से केलो के प्रतिशत को घटा कर भी अनार का प्रतिशत प्राप्त कर सकते हैं यानि कि अनार का प्रतिशत बराबर 100 प्रतिशत रिंड 37.5 प्रतिशत बराबर 62.5 प्रतिशत अगला उधारण एक विद्याले की छटी कक्षा में कुल 120 विद्यार्थी है 30% विद्यार्थी साइकल से विद्याले आते हैं और 6% विद्यार्थी स्कूल बस से विद्याले आते हैं। ग्याद कीजिए कितने प्रतिशत विद्यार्थी स्कूल बस से विद्याले आते हैं। हमें स्कूल बस से आने वाले विद्यार्थियों की संख्या ग्याद करनी है क्या आप बता सकते हैं यह हम कैसे पता करेंगे सोचिय सोचिय इसे हम अलग-अलग विद्यों से ग्याद कर सकते हैं जैसे हम देखते हैं कि 50 प्रतिशत विद्यार्थी और्टो रिक्षा से विद्याले आते हैं 30 प्रतिशत विद्यार्थी साइकल से विद्याले आते हैं और शेश विद्यार्थी यानि 100 प्रतिशत रिन 50 प्रतिशत धन 30 प्रतिशत बराबर 100 प्रतिशत रिन 80 प्रतिशत आने वाले विद्यार्थियों की संख्या बराबर 120 का 20 प्रतिशत बराबर 20 बटे 100 गुणा 120 बराबर 24 है। अगला उधारण दूद और पानी के मिश्रण यानि मिक्स्चर में 15 प्रतिशत पानी है। अनुमान लगाईए कि 29.65 शून्य लिटर मिश्रण में लगबग कितना पानी होगा। यहां हम आकलन से इस सवाल को कम समय में हल कर सकते हैं। सबसे पहले चलिए सवाल को समझे। दूद और पानी के मिश्रण में 15 प्रतिशत पानी है। इस तरह से कुल 29.65 शून्य लिटर मिश्रण में पानी होगा 29.65 शून्य लिटर का 15 प्रतिशत याने की 15 प्रतिशत गुणा 29.65 शून्य लिटर। सबसे पहले हम 29.65 शून्य लिटर का निकटम दहाई से सन्निकटन करेंगे जो होगा 30 लिटर। इस तरह से पानी की मात्रा होगी 15 प्रतिशत गुणा 30 लिटर इससे ही हम 10 प्रतिशत धन 5 प्रतिशत गुणा 30 लिटर यानि 10 प्रतिशत गुणा 30 लिटर धन 5 प्रतिशत गुणा 30 लिटर इस प्रकार लिख सकते हैं अब हम 30 का 10 प्रतिशत ज्याद करेंगे, जो होगा 3 लिटर。 अगर हम इसका ही आधा करते हैं, तो हमें 30 का 5 प्रतिशत प्राप्त होगा, 1 बटे 2 गुणा 3 लिटर बराबर 1.5 लिटर. अब हम दोनों को जोड लेंगे, 3 लिटर धन 1.5 लिटर बराबर 4.5 लिटर, यानि कि पानी की मात्रा होगी लगभग 4 दिशन लग 5 लिटर आज हमने देखे निमनलिकित अवधार्नाओं के उधारण अगले वीडियो में इनसे संबंधित कुछ मित्याधार्नाएं देखेंगे